इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं भगवान नेमिनाथ दिगंबर जैन मंदिर, सुस दिगंबर जैन मंदिर समिति, अंतर्गत जैन संघ पुणे, जेएसपी, ज्ञानोदय जैन सोसाइटी के सामने भगवान नेमिनाथ चौक, सुसगांव, पुणे।
यह पोटेंशियल नहीं समझने के कारण हर क्षेत्र में व्यक्ति पराजित हो रहा है, चाहे शारीरिक क्षेत्र हो, चाहे मानसिक क्षेत्र हो, चाहे लौकिक क्षेत्र हो, चाहे पारमार्थिक क्षेत्र हो, धार्मिक क्षेत्र हो, कहीं का भी क्षेत्र उठा करके देख लो आप। तो सबसे बड़ी जो चीज है अपने पोटेंशियल को पहचानने की, अपनी क्षमता को पहचानने की, और उसे नहीं पहचान पाते हैं तो स्तंभे रमा की भांति ही जीवन के अंत समय तक बंधे रह जाएंगे। उसी स्तंभ के चक्कर लगाते रहेंगे और छोटी सी रस्सी से बंध करके अपने जीवन की लीला समाप्त कर देते हैं। आप सब लोग में से बहुत सारे ऐसे ही निकल करके आ जाएंगे। वो हाथी उस स्तंभ से बंधा है, आप किससे बंधे हुए हैं बताना, किससे बंधे हुए? कौन कौन सी बातों को देख करके आपको डर लगता है, आपको लगता है कि नहीं मैं नहीं कर पाऊंगा, it's very difficult for me, it's next to impossible, मैं नहीं तोड़ पाऊंगा उस रस्से को, मैं नहीं कर, क्रैक कर पाऊंगा एग्जाम को, मैं जीवन में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाऊंगा, मैं ऑफिस में परफॉर्मेंस अच्छा नहीं दे पाऊंगा, मैं लाइफ में बैलेंस अच्छा नहीं बना पाता हूं। कितने लोगों की शिकायत है। दुनिया से मेरा व्यवहार अच्छा नहीं हो पाता, लोग मुझे Like नहीं करते हैं, कितने लोगों की शिकायत है। पसंद नहीं करते हैं, कितने लोगों की शिकायत है। आपका इंक्रीमेंट नहीं हो रहा है ऑफिस में, कितने लोगों की शिकायत है। मेरे साथ पार्शियलिटी होती है, कितने लोगों की शिकायत है। घर में हमारे साथ पार्शियलिटी होती है, फैमिली मेंबर्स हमसे बिहेव अच्छा से नहीं करते हैं, हमें निगलेक्ट करते हैं, कितने लोगों की शिकायत है ये बताना, सभी लोगों की। जब हम, जब जब हम शिकायत करने लगे तो समझना दोष दुनिया का नहीं है, दोष हमारा है। जब जब मन में ये प्रश्न पैदा होने लगे कि हमारे साथ पार्शियलिटी हो रही है अथवा हमारी सहन करने की क्षमता नहीं है, कुछ लोग कहते हैं महाराज जी हमारे उपवास करने की क्षमता नहीं है, एक उपवास करते हैं तो माइग्रेन होने लगता है, चक्कर आने लगते हैं, क्या करें? हम्म? कितने लोग हैं बोलते हैं ये सब बेवकूफ बनाने वाली बात है।
व्यक्ति ने अपने पोटेंशियल को पहचाना ही नहीं है। एक बार हम पोटेंशियल पहचान ले तो हम शारीरिक रूप से भी बहुत स्ट्रांग हो सकते हैं, बहुत पावरफुल हो सकते हैं। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट होता है, हम किसी भी फील्ड में क्यों ना हो, हर परिस्थिति को मात दे करके हम आगे बढ़ जाएंगे। जो लोग बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हैं उनसे भी कहना है, ऐसा नहीं है कि आपकी बॉडी का रेजिस्टेंस पावर वीक है, आपकी सहन शक्ति कमजोर है, ऐसा नहीं है बिल्कुल। देखो उन सुकुमाल को देखो, उठा उठा के देखो, आपसे ज्यादा सुकोमल शरीर शरीर जिनका था नहीं था, लेकिन क्या हुआ कि वो सियालनी खा रही है, फिर भी वो बैठे हैं, निश्चिंतता से बैठे हैं। जब तक नहीं पहचाना था अपने पोटेंशियल को, छोटी छोटी बातों में घबरा जाते थे, लेकिन जिस दिन पहचान लिया उस दिन सब कुछ वही था, बस मन बदलते ही, मन की विचारधारा बदलते ही अब सराउंडिंग वर्स्ट से वर्स्ट हो चुकी है। पहले वर्स्ट नहीं थी, बहुत अच्छी थी। अच्छी सिचुएशन में भी वो नहीं संभाल पा रहे थे अपने आप को, अब वर्स्ट सिचुएशन में कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तो हम समझें, जब जब हम घबराने लगे, अंदर से टूटने लगे, चाहे किसी बीमारी को लेकर के, कई लोग थोड़े से बीमार पड़ते हैं शरीर से, लेकिन मन से बहुत ज्यादा बीमार पड़ जाते हैं। ऐसा अर्थ नहीं समझना, जब हम पोटेंशियल की बात कर रहे हैं तो लाइफ में प्रोग्रेस करने के लिए नहीं, ये पोटेंशियल वाली बात हर जगह एप्लीकेबल होती है। ये विचारधारा का खेल है, मनोबल को समझने का खेल है, अपनी मानसिक स्थिति को पहचानने की बात है। यदि हम पहचान ले तो कुछ भी कर सकते हैं दुनिया में, किसी भी क्षेत्र में, कभी भी, कहीं पर भी, किसी भी प्रतिकूलताओं को झेल सकते हैं। अभी करंट सिनेरियो क्या चल रहा है? इजराइल कंट्री को जानते हैं? इजराइल एक ऐसी कंट्री है जो चारों तरफ से घिरी हुई है मुस्लिम कंट्री से, घिरी है ना। यदि हम ऐसे घिर जाएं तो क्या सोचेंगे? लेकिन इजराइल की टेक्नोलॉजी वर्ल्ड लेवल की है, उसकी आर्मी, उसकी मिसाइल्स वर्ल्ड लेवल की है। तो चारों तरफ दुश्मनों से घिरा हुआ है, अकेला है। हाँ, अकेला है, उसकी पॉपुलेशन ज्यादा नहीं है, पॉपुलेशन ज्यादा है, ज्यादा पॉपुलेशन नहीं है, छोटी सी कंट्री है और सराउंडिंग कैसी है, उस जैसी सराउंडिंग तो शायद किसी कंट्री की नहीं होगी पूरे वर्ल्ड वाइड है। कोई भी देश ऐसा नहीं होगा पूरी दुनिया में जो चारों तरफ से घिरा हुआ होगा। लेकिन आज सारी दुनिया उसका लोहा मानती है। वो इजराइल भी 47 में ही इंडिपेंडेंस पाई थी ना उसने, 48, 1948 में। बहुत सारी ऐसी कंट्रीज हैं जो उस पीरियड में स्वतंत्र हुई थी। अब देखना, उन्होंने अपने आप को पहचान लिया और कहां से कहां पहुंच गया, हर फील्ड में, चाहे टेक्नोलॉजी की बात हो, एग्रीकल्चर की बात हो, मेडिसिन की बात हो, मिसाइल्स की बात हो, सिक्योरिटी की बात हो, साइबर सिक्योरिटीज की बात हो, सॉफ्टवेयर की बात हो, चाहे किसी जज्बे की बात हो, देश की रक्षा की बात। अपन देख ही रहे, नहीं देख रहे? आप लोग ज्यादा अच्छे से जानते होंगे, बेटर तरीके से जानते होंगे। अब एक छोटी सी कंट्री किस बेस पर खड़ी है? खड़ी ही नहीं, बड़ी अच्छे से खड़ी है, लड़ रही है और कोई डर नहीं अंदर से। कैसे हो गया ऐसा? हाँ बताना, कैसे हो गया? बस वो जागृत हो गया और कुछ नहीं हुआ। वो जाग उठे, बाकी सारी दुनिया सो रही है। सराउंडिंग इतनी खराब नहीं होती है, हमारा मन खराब होता है, हमारी सोच खराब होती है, हम नहीं पहचान पा रहे अपनी शक्ति को। शक्ति सबके भीतर एक जैसी है, पोटेंशियल सबके भीतर एक जैसा है। तभी तो कहा है हर आत्मा परमात्मा बन सकती है। हम्म? जब हम धर्म क्षेत्र में से लगाएं, एक चोर है, अंजन चोर है, उसका कल्याण हो सकता है। एक चांडाल है, उसका कल्याण हो सकता है, नहीं हो सकता। एक पशु है, एक सियार है, उसका कल्याण हो सकता है। एक सिंह है, उसका कल्याण हो सकता है, वो आगे बढ़ सकता है। एक सूकर की पर्याय में रहने वाला जीव है, वो कल्याण कर जाता है। चाहे हम धर्म क्षेत्र की बात करें, चाहे हम कर्म क्षेत्र की बात करें, किसी भी क्षेत्र की हम बात करें, वे ही लोग आगे बढ़े हैं जिन्होंने अपने पोटेंशियल को पहचाना है।
जो बड़ी-बड़ी बीमारियों से लड़कर के जीत कर के आगे पहुंचे हैं, कैंसर जैसी बीमारी को जिन्होंने मात दी है, ऐसे कई केसेस होंगे। डॉक्टर ने जिनके बारे में घोषणा कर दी थी दो महीने से ज़्यादा लाइफ नहीं, आज छः साल से ज़्यादा जी रहे हैं, डॉक्टर आश्चर्य हैं। कई लोग मिल जाते हैं ऐसे, और विदाउट मेडिसिन। और आश्चर्य की बात देखना, देखो हम सिर्फ क्या कहना चाह रहे हैं, आप अपने लाइफ में कब कब हार मान जाते हो, किन किन परिस्थितियों में घबरा जाते हो, चाहे शारीरिक हो, चाहे आर्थिक हो, चाहे पारिवारिक हो, चाहे सामाजिक हो।
नमस्ते गुरुदेव। अ, गुरुदेव, मेरा एक्सपीरियंस खुद का जो रहा कि मैं, अ, शिविर के पहले, अ, एक उपवास मैक्सिमम साल भर में एक उपवास करता था। शिविर में मैंने तेला कर लिया और मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। उसके बाद में एक महीने से मैं अभी एक महीने चार दिन हो गए, मैं सिर्फ दो टाइम खाना खा रहा हूँ और मैंने नियम लिया कि रात में नहीं खाऊंगा, जितना जमेगा उतना नहीं खाऊंगा। अब मुझे एसिडिटी की गोली लास्ट बीस साल से कंटिन्यूस लेना पड़ती थी।
हम्म,
अभी मैं एक भी दिन बीस दिन एक महीने से एक भी दिन एसिडिटी की गोली नहीं लिया।
बहुत अच्छा।
नमस्ते।
तो सारा अंतर कहां पर आ रहा है? सिर्फ अपने उस पोटेंशियल को पहचानने में आ रहा है। यदि हम जान लेंगे ना, हम कुछ भी कर सकते हैं लाइफ में, कहीं पर भी किसी भी जगह पहुंच जाएं, कोई हर्डल्स ही नहीं दिखेगा हमें। और नहीं पहचान पाएंगे तो एक छोटा सा मच्छर हमें घबरा देता, एक छोटा सा कील जो है, कील तो दूर रहे, एक छोटी सी घटना सुन करके व्यक्ति अंदर से घबरा जाता है, डर जाता है। हुँ? किसी दूसरे की लाइफ में कुछ घटता है और अंदर से आप टूटते चले जाते हो। कई लोग होते हैं वो घबरा जाते हैं अंदर से, संभाल नहीं पाते अपने आप को। कई ऐसे डिप्रेशन के पेशेंट हैं जिनकी लाइफ में कुछ घटा ही नहीं। जब साइकियाट्रिस्ट उनसे चर्चा करते हैं, फिर कंक्लूजन ये निकल करके आता है, इनकी लाइफ में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आया। बोले फिर ये कैसे डिप्रेस्ड में डिप्रेस्ड हो गए? बोले उसकी फ्रेंड की लाइफ में ऐसा घट गया था, हुँ? उसकी लाइफ में कुछ ऐसा घटा तो उसने उसे देख करके यह सोचना प्रारंभ कर दिया, अरे कहीं मेरे साथ तो भी ऐसा ना हो जाए। और टू वीक्स टाइम पीरियड में वो जाता गया, जाता गया। यानी हमारी लाइफ में कुछ घट नहीं रहा है और हम बीमार पड़े जा रहे हैं मानसिक रूप से।
कई लोग मिल जाएंगे ऐसे, कई ऐसे लाइव एग्जाम्पल मिल जाएंगे और अच्छे पढ़े लिखे लोग, सेटल्ड है, कोई टेंशन वाली घट, घटना ही नहीं घटी है, कुछ भी नहीं हुआ रहा है, सिर्फ दूसरों को देख करके वो नहीं, जैसा हम अपने माइंड में फीड करते चला जा, करते चले जाते, जैसी फीडिंग होते चले जाती है उसी के अनुरूप हम अपने आप को बनाते चले जा रहे हैं। और कोई अच्छी फीडिंग कर दे, कोई अच्छा हमसे हमारा ही परिचय करवा दे, हमारी क्षमताओं का परिचय हमसे करवा दे, अपने पोटेंशियल को हमें बता दे कि तुम क्या हो, तो बदल जाओगे। हो सकता है कोई दूसरा व्यक्ति अथवा किसी की बात को सुनकर के हम स्वयं जागृत हो सकते हैं। सुकुमाल मुनि महाराज स्वयं जागृत हो गए। जब तक मां ने ये फीड किया नहीं, तुम्हें ऐसे ही रहना है, तुम बड़े सुकोमल हो। हम्म? कई पेरेंट्स अपने बच्चे को बड़े सुकोमल तरीके से पालन पोषण करते हैं, बोले नहीं धूप में नहीं भेजना, बीमार ना पड़ जाए, एसी से बाहर नहीं जाना, है ना। ये वो भी पेरेंट नहीं, वो शत्रु कहलाते हैं। बिल्कुल सत्य है। जिंदगी में सब कुछ सीखना चाहिए, देखना चाहिए। आपको चला करके एडवर्सिटीज को फेस करना चाहिए। जितना हम फेस करना सीखेंगे मानसिक रूप से उतना ही हम मजबूत भी बनते चले जाएंगे, शारीरिक रूप से उतने अपने आप को बदलते चले जाएंगे। सारा खेल हमारे उस क्षमता को पहचानने का, सोच को पैदा करने का, और कुछ नहीं। आप भी जो चाहो कर सकते हैं। धर्म में उपवास करना वो भी कर पाओ, कर जाओगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई अंतर नहीं आएगा। आपसे पूछते हैं, आप दिन में कितने बार भोजन करते हो? सभी लोग दो बार, जब चाहे पानी पी लेते हो। बीमार पड़ते हो तो कितने बार टेबलेट खाते हो, मेडिसिन कितने बार खाते हो? डॉक्टर क्या प्रिस्क्राइब करता है? थ्राइस ए डे तो खाना ही पड़ेगा, नहीं तो रिकवर नहीं पड़ेगा। अब मुनि महाराज हैं, साधु हैं, दिन में कितने बार भोजन लेते हैं? फीवर आ जाता है, मेडिसिन, हाँ बीमार पड़ जाते हैं तो भी कितने बार, कितने बार मेडिसिन? तीन बार, एक ही बार मेडिसिन, वो भी नहीं, अथवा लेना पड़े तो एक ही बार, तो भी वो, वो भी रिकवर कर जाते, कर जाते कि नहीं?
आप जिस क्लाइमेट में रह रहे हैं उसी क्लाइमेट में भी रह रहे हैं। आप जैसा भोजन कर रहे हैं वैसा ही भोजन वो कर रहे हैं। आपकी कोई लिमिटेशन नहीं, उनकी एक लिमिटेशन नहीं। एक बार आपकी सारी अनुकूलता है, उनकी लाइफ में प्रतिकूलता है। आचार्य भगवान की लाइफ में प्रतिकूलता है, फिर भी कैसे? हुँ? किस बल पर? अब डॉक्टर आदि आ जाए तो घबरा जाता है, बोले ऐसे कैसे होगा? समझ रहे हो कि नहीं? क्यों स्तंभे रमा बन करके जी रहे हो? क्यों उस हाथी की भांति अपने आप को बांध करके रखे हों, एक छोटी सी रस्सी से बांध दिए हों? भूल गए अपनी क्षमताओं को। हर क्षेत्र में हर व्यक्ति भूला हुआ है। धर्म क्षेत्र में भूला हुआ, कर्म क्षेत्र में भूला हुआ है, शरीर के क्षेत्र में भूला हुआ है, पेरेंटिंग के क्षेत्र में भूला हुआ है। हर क्षेत्र में देखना आप, आपने अपने आप को कमजोर मान लिया है। जब जब हम उन सुकुमार मुनिराज के उस चरित्र को देखते हैं, सुनते हैं, लगता है क्या गजब है। इस ढंग से देखना सीखो, कभी भी इस ढंग से सोचना सीखो। सभी से कहना चाहते हैं, चला करके प्रतिकूलता झेलना सीखो। जो अच्छा नहीं लगता वो करना सीखो, जो भोजन अच्छा नहीं लगता वो खाना सीखो, जो मौसम अच्छा नहीं लगता उस मौसम में रहना सीखो, जो लोग अच्छे नहीं लगते हैं उन लोगों के साथ रहना सीखो। जिन शब्दों को आप नहीं सुन पाते हो, क्षमता नहीं है सुनने की आपके भीतर, तुरंत रिएक्शन होना प्रारंभ हो जाता है। चला करके उन शब्दों को सुनना सीखो। जिनसे आपका मन नहीं मिलता है, चला करके उनके साथ रहना सीखो। जो आपसे कठोर व्यवहार करते हैं उस कठोर व्यवहार को झेलना सीखो। जिसे आप लाइक नहीं करते हैं उसे एक्सेप्ट करना सीखो, उसे अपनाना सीखो।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं भगवान नेमिनाथ दिगंबर जैन मंदिर, सुस दिगंबर जैन मंदिर समिति, अंतर्गत जैन संघ पुणे, जेएसपी, ज्ञानोदय जैन सोसाइटी के सामने भगवान नेमिनाथ चौक, सुसगांव, पुणे।